है लो दोस्तों क्रिको मेनिया में आपका दिल से स्वागत हैं दोस्तों अगर आप क्रिकेट से जुड़ी वीडियो के दीवाने हैं तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजे और वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजे और अगर आप क्रिकेट की हाइलाइट्स और अनोके अनोके रिकॉर्ड्स देखना चाहते हैं तो हमारा नया चैनल क्रिकेट के दीवानों को भी सब्सक्राइब कर लीजे वहाँ पे हम अनोके अनोके रिकॉर्ड्स डालते रहते हैं उस चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस क्रिकेट का सबसे बड़ा टूर्णामेंट है इस प्रतियोगिता में अच्छा परदर्शन करने वाले सबी खिलाडी वे टीमें अपना सर्वोच परदर्शन देते हैं हाला कि हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड कप फाइनल में शतक लगाने वाले छे बल्ले बाजों के बारे में तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं नमबर छे पर हैं महेला जैवर्द ने ICC वर्ल्ड कप 2011 में मेजबान भारत ने शिरिलंका को हरा कर खिताब जीता था लेकिन इस मैच में महेला जैवर्द ने एक यादगार पारी खेली थी महेला 16.3 ओवर के 60 पे 2 के स्कोर के अपर बल्ले बाजी करने आए थे जिसके बाद उन्होंने सिर्फ 88 गेंदों पर 13 चोकों की मदद से नाबाद 103 रन बनाए थे और इस पारी में उन्होंने काफी चांदार बल्ले बाजी की थी नमबर 5 पर हैं क्लाइव लॉइड 1975 में पहला वंडे वर्ल्ड कप खेला गया था जिसमें औस्टेलिया और वेस्ट इंडीस का मुकाबला हुआ इस मैच में वेस्ट इंडीस के कप्तान क्लाइव लॉइड ने सिर्फ 85 गेंदों पर 12 चोके और दो चकों की मदद से 102 रनों की मैच विनिंग पारी खेली थी नमबर 4 पर हैं अर्विंद डिसिलवा वर्ड कप 1996 में शिरिलंका के फाइनल में औस्टेलिया को हरा कर पहला वर्ड कप जीता था शिरिलंका ने इस मैच में अर्विंद डिसिलवा ने एक एतिहासिक पारी खेली थी डिसिलवा राणा तुंगा ने इस मैच में 242 रनों के लक्षे के जवाब में 124 गेंदों पर 13 चोको की मदद से नाबाद 107 रन की पारी खेली थी नमबर 3 पर हैं वीवियन रिचर्ड्स वेस्ट इंडीस के पूर महान बले बाज वीवियन रिचर्ड्स ने वर्ल्ड कप 1989 में इंग्लेंड के विरूद शांदार शतक लगाते हुए दूसरी बार वर्ल्ड कप जिताया था इस मैच में रिचर्ड्स ने 157 गेंदों पर 11 चोको तीन चोको की मदद से नाबाद 138 रनों की पारी खेली थी नमबर 2 पर हैं रिक्की पॉंटिंग उस्टेलिया ने वर्ल्ड कप 2003 में भारत को हरा कर तीसरी बार वर्ल्ड कप पर कबजा किया इस मैच में उस्टेलियाई कप्तान रिक्की पॉंटिंग ने वर्ल्ड कप इतियास के सबसे शांदार और यादगार पारी खेली थी पॉंटिंग ने इस मैच में 121 गेंदों पर 4 चोको और 8 चोको की मदद से नाबाद 140 रनों की पारी खेली थी नमबर एक पर है एडम गिलक्रिस्ट पस्टेलिया के पूर्व विकेट कीपर एडम गिलक्रिस वर्ल्ड कप फाइनल में सबसे बड़ी पारी खेलने वाले बल्ले बाज हैं गिलक्रिस्ट ने वर्ल्ड कप 2007 में शिरी लंका के विरूत सिर्फ 104 गेंदों पर 13 चोके और 8 गगन चुंबी चको की मदद से 149 रनों की एतिहासिक पारी खेली थी दोस्तो ऐसे ही शानदा रिकॉर्डो के लिए क्रिको मेनिया को सब्सक्राइब कर लीजिए जैहिन दोस्तो